अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये दिख रहा है, ये है मेरा पसीना, मसीना बोलने वाले थे, पसीना हुआ। क्योंकि आज गर्मी उतना ज़्यादा पता नहीं चला कि बहुत गर्मी है, लेकिन अभी पता चल रहा है कि सही में बहुत गर्मी है। बहुत ज़्यादा हेवी हम कुछ नहीं किए हैं, बस आधा घंटा का कुछ किए हैं सिंपल सा, उसमें इतना पसीना चल रहा है जितना इतने दिन में अभी तक इतना नहीं चला है, बहुत ज़्यादा। मतलब पूरा मेरा ड्रेस लगभग वेट हो चुका है, इतना पसीना चला है। माशाल्लाह ऐसे ही चले तो जल्दी जल्दी। <laughs> तो क्या बता रहे थे हम, हाँ ये वीडियो आज हम बना रहे हैं एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा black fungus, white fungus, yellow fungus ये सब चला है, ठीक है। तो लोगों को पैनिक नहीं होना है कि वाइट फंगस, Black Fungus या येलो फंगस ये सभी को हो रहा है। ये फंगस जो है इन्वायरमेंट में प्रेजेंट रहता है, ठीक है, लेकिन हमें ये कभी अफेक्ट नहीं कर पाया। अभी मास ऑफ पीपल को अफेक्ट कर रहा है। इसका कारण ये है कि वैसे लोग जो लोग कि कोविड पॉजिटिव हुए हैं उसके बाद उन लोगों को जो मेडिसिन चली है, उन लोगों को स्पेशली कोविड वाले पेशेंट को स्टेरॉयड मेडिसिन दिया जाता है, ठीक है। ये स्टेरॉयड मेडिसिन क्या करता है ना कि उनके बॉडी में ग्लूकोज़ का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। मतलब उनके, उनका जो शुगर है ना, अगर मान लो अल्लाह ना करे अगर हमें कोविड हो गया तो अभी हमको डायबिटीज़ नहीं है, शुगर नहीं है, बट अगर हम हॉस्पिटल जाते हैं तो वहाँ पे मुझे स्टेरॉयड दिया जाएगा जो कि एक ट्रीटमेंट के अंदर आता है कोविड पेशेंट के। तो वो लेने के बाद क्या होगा ना कि मेरा शुगर लेवल बहुत बढ़ जाएगा, मतलब कि 400 500 एम जी पर डी एल, जो कि मेरा 100 से नीचे रहता है और बढ़ जाएगा। तो जब हमारे बॉडी में ग्लूकोज़ की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ना, तो ये बहुत कॉमन सा चीज़ है कि ये जो शुगर है ना, सारे बैक्टीरिया, वायरस, फंगस का फेवरेट फूड है। जैसे हमारा खाना होता है ना फेवरेट, किसी का बिरयानी, किसी का चाइनीज़, वैसे ही जितने भी बैक्टीरिया वायरस है इन सब का फेवरेट फूड जो है वो है ग्लूकोज़, शुगर। तो जब हमारे बॉडी में बहुत ज़्यादा शुगर बढ़ जाता है, अब हम मानते कि हम कोविड निगेटिव हो गए, लेकिन वो शुगर का जो रेंज है ना वो धीरे धीरे नीचे ड्रॉप करता है। तो उस टाइम क्या होता है ना कि जो लोग आईसीयू में हैं, उनका शुगर कंटिन्यू बढ़ा हुआ, किसी किसी का one thousand M G पर डी एल हो जा रहा है, तो उन लोगों को क्या हो रहा है ना कि धीरे धीरे उनके बॉडी पे फंगस का डेवलपमेंट हो जा रहा है। क्योंकि ये जो फंगस है हर जगह मिलता है। हम लोग जो रोटी दो दिन छोड़ देते हैं, जो बासी रोटी रहता है, दो दिन के बाद उसमें फंगस ही लगता है। ये सब नॉर्मल सी चीज़ें हैं। बट हमारे अभी क्या है ना, पहले एक हज़ार दो हज़ार शुगर का लेवल बहुत कम पेशेंट को होता था, लेकिन अभी मास ऑफ पीपल को हो रहा है। जो लोग पहले से डायबिटीज़ हैं, कोविड हो गया, दवा चल रहा और हो रहा है, तो इस कारण से फंगस हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है और ह्यूमन बॉडी पे देखने को मिल रहा है। इसलिए जो लोग हेल्दी हैं, नॉर्मल है, घर पे रहें, वो पैनिक ना करें, वो सेफ़ रहें, सेफली घर पे रहें, उनको कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह।